Hello guys, this is Naveed Electration. आपके पास चाहे दस हज़ार का मोबाइल हो या एक लाख रुपए का मोबाइल हो, Charger सभी में मिल जाता आपको। पर वो Charger से दिक्कत क्या है ना, वो Charger को आप सिर्फ अपने घर, ऑफिस या दुकान में ही यूज़ कर सकते, उसके अलावा आप यूज़ नहीं कर सकते। बोलने का मतलब क्या है, जो मोबाइल के साथ जो Charger आता ना आपको, वो एसी करंट पे चलता, मतलब इंडक्शन करंट पे। अगर आप अपने घर, ऑफिस या दुकान से कहीं बाहर जाएंगे तो आपको एसी करंट हर जगह तो नहीं मिलता। तो उसके लिए क्या है, आपको या तो फिर एक डीसी Charger होना या फिर पावर बैंक होना। तो इस वीडियो में पावर बैंक की बात नहीं कर रहा मैं, इस वीडियो में बात करेंगे हम ये डीसी मोबाइल Charger जो कि सुपर जैसे ब्रांड से आता, मतलब ये कोई चाइना का आइटम नहीं होता, China, Taiwan, Middle East, Afghanistan, Iran जैसे अदर कंट्रीज़ का नहीं होता, ये मेड इन इंडिया का है। तो इसके ऊपर वीडियो बनाने की मेन इंपॉर्टेंट वजह है ये हमारे स्मार्टफोन। अभी ये जो अगर आप स्मार्टफोन की बात करेंगे ना, कोई भी ब्रांड का स्मार्टफोन ले लो आप, अगर आप इसको मोबाइल के साथ जो Charger है उससे चार्ज करेंगे तो ओके, नो प्रॉब्लम, ठीक ठाक चार्ज हो जाता। अगर आप कभी उसको अपने कार में या बाइकों में या स्कूटी के Charger से अगर आप इसको चार्ज करेंगे ना, तो अगर आप एक डेढ़ घंटा दो घंटे भी चार्जिंग लगा दो, फिर जब आप वायर को निकालेंगे तो बड़ी मुश्किल से 10, 15 या 20% या उससे ज़्यादा चार्ज नहीं होती। अगर आप ये Charger की बात करेंगे ना, तो इसमें 3.4 एम्पियर का है, ये देख सकते हैं। तो ये 3.4 एम्पियर होने से इसकी खास बात क्या है, ये एक फास्ट Charger हो गया। चाहे आप टू व्हीलर कैटेगरी में जितने भी गाड़ी आ रहे हैं ना, सारी की सारी गाड़ियों में आप इसको लगा सकते हैं। तो इसकी खास बात तो बता दिया मैं आपको कि ये फास्ट Charger है और ब्रांडेड है।
तो चलिए फटाफट फिटिंग का तरीका बता दूं मैं आपको। यहाँ देखो इसकी ब्रांडिंग है और ये 3.4 एम्पेयर जो कि इसका एम्पेयर है। और अगर इसके पीछे देखेंगे तो यहाँ इसके पूरे स्पेसिफिकेशन है। सबसे पहले ब्रांडिंग, फिर उसके बाद dual USB, fast charging, long life और कम्पैक्ट साइज़ है। और उसके अलावा यहाँ देखो ये इसका मॉडल नंबर, ये 12 वोल्टेज और 24 वोल्टेज दोनों पे काम करता है, जो कि इसको स्पेशल बना देता है। ये मतलब 12 और 24 दोनों से चला सकते हैं आप इसको। और अगर हम इसको बॉक्स से बाहर निकालेंगे तो ये देख सकते हैं इसका जो लुक है ना, जो इन हैंड्स, मतलब जब आप इसको अपने हाथ से पकड़ के देखेंगे ना तो इतना प्यारा लगेगा। और इसका जो ओपनिंग सिस्टम है देखो, इसके ऊपर का जो कैप है ना वो तो है लाजवाब है, मतलब दोनों तरफ से ऑन भी होता ऑफ भी होता, बस किधर भी एक तरफ घुमाओ और बंद कर दो। फिर उसके पीछे देखेंगे तो यहाँ थोड़ा इंपॉर्टेंट बात है, देखो आपको इसमें सिर्फ दो वायर मिलते हैं, एक रेड एक ब्लैक, मतलब पॉजिटिव और नेगेटिव, ये दो वायर हो गए, इसके अलावा और कुछ नहीं है। और इसके अगर पीछे देखेंगे तो यहाँ पे देखो सुपर और ये क्यूसी पास, मतलब क्वालिटी पास है, बोले तो ये ट्रस्टेबल आइटम है, भरोसा कर सकते। तो और एक ख़ास बात देखो, ये जो Charger देख रहे हैं आप मेरे हाथ में, ये 33 वाट्स का एम आई का Charger है, मतलब एम आई सेल के साथ जो नया बॉक्स पीस आता था ये उसका Charger है। तो उसका वायर निकाल लेंगे हम। निकालने के बाद देखो यहाँ दो यूएसबी पोर्ट है, चाहे तो आप एक एक करके सिंगल यूज़ करो या फिर दोनों को एकदम यूज़ कर लो। तो देखो मेरे पास दो Charger है, दो मोबाइल है साथ में, तो दोनों मोबाइल को मैं अभी आपको डेमो लगा के बताऊँगा। तो सबसे पहले ये जो नया Charger है उसका वायर लगा दिए और उसके बाद ये जो पुराना वायर है उसको भी लगा दिए। अभी देखो दोनों को भी मैं बैटरी से करंट दे रहा बारह वोल्टेज का। तो यहाँ देखो एलईडी ब्लिंक हो रहा वायरों के पास और ये देखो दोनों मोबाइल चार्ज होने लगे, मतलब दोनों मोबाइल एक साथ चार्ज होने लगे। ऐसा तो चार्ज होना होना ही है, मगर आप आप चाहे तो इसको दो मोबाइल को एक साथ चार्ज लगा सकते हैं। तो ये खास बात है इसकी। तो देखो यहाँ पे एक अच्छा दिखा मुझे, इसके साथ लाइट है ब्लू वाला इंडिकेशन ये एरो के पास। देखो पहले ये लाइट आता फिर उसके बाद देखो मोबाइल चार्ज होने लगता। तो ये आपको कहीं ना कहीं स्पेशल दिखता और कहीं ना कहीं आपको बेटर फील होता। तो अगर इसके वज़न की बात करें ना तो बड़ी मुश्किल से पंद्रह से बीस ग्राम होगा। इसको फिट करने के लिए आपको ऐसी वाली एक स्पीकर का वायर ले लेना है जो कि पंद्रह रुपये दस रुपये मीटर मिल जाता आपको। और उसके बाद एक ऐसा एक ऑन ऑफ का बटन ले लेना। ऐसा ही होना बोल के नहीं है, कोई भी बटन ले लो, बस ऑन ऑफ करने के लिए होना आपको। अगर आप इसको डायरेक्ट बैटरी से लगा देंगे तो उससे अच्छा है आप एक कोई बटन लगा दो छोटा, यही बोल के नहीं, कोई भी कैसा भी बटन, बस ऑन ऑफ का। और यहाँ देखो इंपॉर्टेंट बात, सबसे पहले क्या करें हम लोग, ये जो अर्थिंग वायर है अर्थिंग वायर लगा दिए। फिर उसके बाद ये जो बटन दिख रहा है देखो यहाँ पे अर्थिंग को डायरेक्ट कर दिए, मेन रेड वाली वायर के बीच में बटन को लगा दिए, मतलब ये अब हमारा ऑन ऑफ काम करेगा। और ये जो दो वायर है ये जाएंगे हमारे बैटरी को, मतलब पावर सप्लाई को। और यहाँ देखो ये एक प्लाटिना बी एस सिक्स का गाड़ी है मेरे पास। ये देखो डेमो, ये न्यूट्रल लाइट और इंजन लाइट अभी बंद हो गया। फिर एक बार मैं आपको क्लियर कर दूं, देख सकते हैं यहाँ पे इंजन का लाइट है ये, मतलब ये बी एस सिक्स की गाड़ी है। और ये है हमारा सेंसर, मतलब एक लाइफ प्रूफ के प्रूफ बता रहा मैं आपको। तो उसको हम किसी को छेड़छाड़ नहीं करेंगे। यहाँ देखो हमारा बैटरी है और बैटरी से थोड़ा सा नीचे लेफ्ट साइड में जाएंगे तो ये है हमारा एयर फिल्टर। फिर उसके नीचे बाजू में जाएंगे तो ये देख सकते हैं पेट्रोल का कॉक, जिसको टूटी भी बोलते हैं। तो अब अब हम क्या करेंगे, हमारा जो Charger है ना उसको यहाँ फिट करेंगे। यहाँ फिट करने का देखो ये जो वाइट वाला आपको गम की तरह दिख रहा ना, ऑलरेडी यहाँ पे Charger लगा हुआ था मेरा, वीडियो बनाने की वजह से फिर से मैं इसको निकाल के फिर से लगा के बता रहा। तो ये है हमारा Charger. तो ऑलरेडी देखो लगा के निकाला मैं इसको। तो आपको क्या करना है, इसके ऊपर अच्छा सा फेविक्विक डाल देना है, चार पांच बूंद फेविक्विक डालना है। फिर और उसके ऊपर में अभी जैसा ये बॉर्डर पे देख रहे हैं ना आप, ये आधे बॉर्डर पे आपको फेविक्विक डालना है और ये जो वायर है वो अंदर की तरफ जाएंगी। तो अभी जैसा स्क्रीन पे देख रहे हैं, बस इसको ऐसे हल्का सा लगा देना है। और ये जो जगह है ना, आप यकीन माने आपके अलावा कोई और पहचान नहीं सकता कि भाई गाड़ी में Charger है, इतनी सेफ है। और ये देखो ये हमारा बटन है, तो बटन के भी पीछे क्या करेंगे, एक बूंद फेविक्विक लगा देंगे। लगाने के बाद भी इसको भी कहीं पर अच्छी जगह पे जहाँ पे अपना हाथ जाता आता हो, मतलब ऑन ऑफ करने में आसानी हो, ऐसी जगह पे चिपका देना है। फिर उसके बाद देखो ऐसा एक पाइप ले लेना है, ये भी आठ दस रुपये मीटर मिल जाता आपको कोई भी इलेक्ट्रॉनिक की दुकान में। ये पाइप के अंदर से ये वायर को डाल देंगे, जो वायर हम Charger को दे रहे थे। ये पाइप इसीलिए लगा हुआ रहा मैं ताकि कभी अगर वायर थोड़ा बहुत हल्के कट गया, डैमेज हुआ, तो थोड़ा बहुत शॉर्ट सर्किट होने के चांसेस रहते हैं। तो जब देखो काम जब कर रहे हैं तो अच्छा करेंगे, बेटर करेंगे, सेफ्टी एंड सिक्योरिटी के साथ करेंगे। तो उसके लिए क्या है, एक दस रुपये का पाइप लगा दो आप, हंड्रेड परसेंट आपका काम सेफ हो गया। फिर उसके बाद देखो ये बैटरी के पास आ गई वायर, जितनी ज़रूरत है उतना काट लेंगे, बाकी का जो वायर है बचा हुआ उसको निकाल के फेंक दो। निकाल के फेंकने के बाद अब क्या करना है, ये दोनों वायर को छील लेना है। छीलने के बाद देखो यहाँ पे क्या है, ये जो वाइट कलर का पट्टी लगा हुआ वायर के ऊपर, इसको हम मेन वायर में जोड़े थे। मतलब याद है हमको जब रेड कलर की वायर में जोड़े हम तो ये ब्लैक एंड वाइट कलर का वायर जोड़े थे। तो ये रेड कलर का जो पॉजिटिव का जो टर्मिनल है उसको खोल के ये वायर उसमें जोड़ देंगे। फिर उसके बाद ये जो ब्लैक कलर का जो बचा हुआ वायर है वो तो जाहिर सी बात है जो बच गया वो अर्थिंग होगा, मतलब नेगेटिव वायर, तो इसको भी नेगेटिव वायर में जोड़ देंगे। जोड़ने के बाद क्या करें, देखो अभी कनेक्शन हो गया, हंड्रेड परसेंट काम तो ऐसा ही हो गया। फिर भी मैं आपको अभी एक बात देखो, यहाँ से थोड़ा ध्यान देखो, अभी दोनों वायर हम लोग दिए बैटरी में, और देखो यहाँ चाबी बंद है, मतलब चाबी अगर बंद भी रही तो Charger आपका चालू रहता। अब देखो Charger अभी सॉरी चाबी ऑन हुआ, देखो चाबी को ऑन करें हम, न्यूट्रल लाइट इंजन लाइट आ रहा। तो चाबी में इसीलिए नहीं दिया मैं कि देखो अगर आप पीछे आएंगे तो खासकर बी एस फोर और बी एस सिक्स की बात कर रहा, तो यहाँ देखो ये पार्किंग लाइट जल रहा है, मतलब जैसे आप चाबी को ऑन करेंगे ना तो ये पीछे का जो पार्किंग लाइट है वो चालू हो जाता है। देखो बंद करें, जैसे फिर चाबी को अब हम चालू करें फिर चालू हो जा रहा है। तो उससे क्या होता, अब ये जो पार्किंग लाइट है ना, तो यहाँ पे देखो ये होल्डर में जो लाइट है ये हेलोजन है, ना कि एलईडी। अगर एलईडी होता तो इसको आप एक दो घंटे चालू भी रख देंगे ना तो आपका बैटरी डाउन नहीं होता था। तो ये हेलोजन है तो इससे बैटरी डाउन होने के चांसेस है, इसीलिए क्या करें हम लोग डायरेक्ट बैटरी से दे दिए ताकि चाबी से कोई लेना देना ना हो। अगर आपको चाबी से लगाना है तो ये इंडिकेटर का फ्लैशर है, तो इसमें से आप करंट को ले लो, आपको चाबी में हो जाएगा। पर मेरी मानेंगे तो चाबी में ना लगाए तो बेटर है, ओके। फिर उसके बाद देखो ये है हमारा Charger, मतलब देखो सेफ एंड सिक्योर जगह पे हो गया। और ये देखो ऑन ऑफ भी हो रहा, अच्छे से बटन को प्रेस करेंगे तो ऑन हो रहा, और यहाँ पे साइड में एलईडी भी आ रहा। दिन में तो आप चार्जिंग ईजी आराम से लगा सकते हैं, अगर आप रात में भी लगाना चाह रहे हैं बस ऐसा क्या हटा दो और कवर को लगा दो। और एक बात, ये जो साइड में दो येलो का सॉरी ब्लू कलर के जो लाइट है ना, वो आपको थोड़ा मदद करेंगे आपको ये मतलब ढूंढने में कि भाई कहाँ लोकेटेड है हमारा Charger. तो अच्छा है, बेटर है मेरे हिसाब से, अच्छा दिखा। और जब देखो यहाँ पे Charger को मैं वायर लगा दिया, मोबाइल मतलब मोबाइल चार्ज पे लगा दिया, ऑन कर दिया। और यहाँ देखो डेमो अगर हम देखेंगे तो यस देखो चार्ज हो रहा है। तो ये है इसकी खासियत। और एक बात देखो फाइनल व्यू, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो कोई नहीं पहचान सकता कि भाई आपकी गाड़ी में एडिशनल मतलब एक्स्ट्रा Charger लगा हुआ है। और एक ख़ास बात, अभी हम कोई भी वायर को काटे नहीं, तोड़े नहीं, मतलब सेफ एंड सिक्योर। इससे क्या आपकी वारंटी में कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा और वायरिंग शॉर्ट सर्किट होने का भी कोई चांसेस नहीं होगा। और जब आपका काम हो गया वापस से Charger का कैप लगा दो, बंद, ख़त्म हिसाब। तो Charger तो हमारा कंप्लीट फिट हो गया, बहुत सस्ता भी है, आप आराम से ख़रीद सकते हैं। तो इसी वीडियो के नीचे लिंक है देखो डिस्क्रिप्शन में। अगर आपको Charger नहीं होना, कोई अच्छा पावर बैंक आप लगाना चाह रहे तो भी नो प्रॉब्लम, इसी वीडियो के नीचे कुछ बेस्ट पावर बैंक और अच्छे रेट वाले जो पावर बैंक होते उसका लिंक लगा दिया मैं डिस्क्रिप्शन में। ये Charger का भी लिंक है और कुछ पावर बैंक का भी लिंक है, तो आप एक बार ज़रूर से चेक कर लेना। और अब इसको अगर हम फाइनल व्यू की बात करेंगे तो देखो कुछ इस तरह दिख रहा हमारा।
देखो सबसे पहले बटन है, फिर उसके Charger के लेफ्ट एंड राइट में दो एलईडी लाइट्स है जो कि हमको इंडिकेट करते हैं कि Charger ऑन है या ऑफ है। तो स्पेशली मुझे अच्छा लगा वीडियो, तो अगर आपको भी अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करना। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।